ब्यापार और अर्थ जगत से हैं, तो अन्य बहुत से सदस शिक्षा के छेत्र से हैं, लोगों का जीवन बचाने वाले मेटिकल प्रोफेशन से हैं, लोगों को न्याय दिलाने वाले लीगल प्रोफेशन से हैं, फिल्म, कला, साहित और संस्कृति के छेत्रों में अपनी इसे अनभवों से संसत में होने वाले विचार विमर्ज और सम्रद्ध होंगे। माननी सदस्गर्ण इस चुनाव में देश की जनता ने बहुत ही इस्पस्ट जना देश दिया है। सरकार के पहले कारिकाल के मोल्यांगन के बाद देश वासियों ने दूसरी बार और भी मजबूत समर्थन दिया है। ऐसा करके देश वासियों ने बर्स 2014 से चल रही विकास यात्राव को अबाधित और तेज गती से आगे बढ़ाने का जना देश दिया है। बर्स 2014 से पहले देश में जो वातावर्ण था उससे सभी देश वासि भली भाती परचित है। निराशा और अस्थिरता के माहौल से देश को बाहर निकालने के लिए देश वासियों ने तीन दसकों के बाद पूर भोहमत की सरकार चुनी थी। उस जना देश को सरवोच मान देते हुए मेरी सरकार ने सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चलते हुए बिना भेदभाव के काम करते हुए एक नए भारत के नर्मान की दिशा में आगे बढ़ना सुरू किया। मैंने इसी वर्ष 21 जन्वरी को इसी सिंटल हाल में कहा था कि मेरी सरकार पहले दिन से ही सबी देशवासियों का जीवन सुधारने, कुसासन से पैदा हुई उनकी मुसीवतें दूर करने और समाज की आकली पंक्ती में खड़े विक्ती तक सभी जरूरी सुधाएं पहुचाने के लक्ष के प्रती समर्थी थे। बीते पाँच बरसों के दौरान देशवासियों में ये विस्वास जगा है कि सरकार हमेशा उनके साथ है, उनका जीवन बहतर बनाने और इज आफ लिविंग बढ़ाने के लिए काम कर रही है। देश बाचियों के विस्वास की इस पूंजी के आधार पर ही एक बार फिर जना देश मांगा गया। देश के लोगों ने जीवन की मूल भूत सुविधाओं के लिए लंबे समय तक इंतजार किया। लेकिन अब इस लितियां बदल नहीं है। मेरी सरकार जन साधारण को इतना सजग, समर्थ, सुविधा युक्त और बंधन मुक्त बनाना चाहती है कि अपने सामान जीवन में उसे सरकार का दवाओ, प्रभाओ या अभाओ ना मैसूस हो। देश के प्रतेक व्यक्ति को सशक्त करना मेरी सरकार का मुक्ध दे है। आगे बढ़ रही है। यह यात्रा सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास की मूल भावना से प्रेवाओ नए भारत की ये परिकल्पना, केरल की महान अध्यात्मिक विभूती, समाज सुधारक और कभी स्री नारायन गुरू के इन आगे बढ़ रही है।